आज इस वीडियो के अंदर में आप सबीके लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़ादा बढ़िया मोबाइल्स पोको और सैमसंग की तरफ से तो इस वीडियो में में इन दोनों में कम्पैरिजन करके आपको बताओंगा इन दोनों में क्या कमिया है क्या क्या चाहिया है और आपको इन दोनों में सब कौन से लेना चाहिए तो वीडियो का आप एंड तक देखते रहिएगा बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा एक है सैमसंग का M31S जो सबसे ज़ादा पॉपॉलर मोबाइल है भी सैमसंग का दूसरी तरफ है पोको M2 प्रो जो आपको मिलता है 17,000 में सैमसंग है 19,000 का तो दोनों में धाई हजार का फर्ख है चले देखते हैं 17,000 में पोको M2 प्रो के साथ क्या क्या मिलता है तो जैसी आप अन्बॉक्स करते हैं सबसे पहले रख़वा मिलता है एक मिनी बॉक्स जिसमे लगवा है एक सिमेज अक्टर टूल अंदर रख़वे मिल जाते है कुछ यूजर मैनूल इसके बाद दिया गया है यह नॉर्मल क्यालिटी में कवर इसके बाद मिलता है मॉबाइल एक रैपर के अंदर जिसके डिटेल लुक हम भी देखेंगे उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है यह वाइट कलर में डेटे केबल इस मॉबाइल में आपको फास चर्जिंग का सपोर्ड भी मिलता है और एक 33 स्वाट का फास चर्जर मॉबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है तो चार्जर तो इसके साथ आपको बहुत अच्छा मिल जाता है यह सारा समान दिया गया है पोको M2 प्रो के साथ 17,000 में रेट के साथ से देखा जा तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको काफी अच्छे ही मिलते हैं चार्जर भी बहुत अच्छा है डेटे केबल की क्वैलिटी भी काफी अच्छे मिल जाती है टाइप C केबल भी है बाकी 200 एयरफोंस तो आपको आजकल किसी भी मुबाइल के साथ देखने को नहीं मिलते है होते तो काफी अच्छे रहता चलिए देखते हैं अगर आप 2500 और जादा खर्च करते हैं सैमसंग के M31S पे तो उसके साथ आपको क्यक्य मिलता है तो जैसे आप अन्बॉक्स करते हैं इस मुबाइल को इसमें भी आपको सबसे पहले ऊपर की तरफ लगवा मिलता है कुछ इस तरीके से एक मिनी बॉक्स जिसमें पीछे लगवा है एक सिमजेक्टर टूल अंदर रखे वी मिल जाते है कुछ यूजर मैनुवल कमी यहस के साथ आपको कवर नहीं दिया गया वो आपको अलग से ही खरीदना पड़ेगा इसके बाद मिलता है मुबाइल एक रैपर के अंदर जिसका डिटेल उख हमों भी देखेंगे उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है यह डेटे केबल इसक इसकी बिल्ड क्यालिटी काफी जाद अच्छी है अब दोस्तों अच्छी चीज यह है इसमें भी आपको फास्ट शर्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और एक 25 वाट का फास्टेजर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है तो यह सारा समान दिया गया है के बारे में तो दोस्तों डिजाइन आपको कुछ इस तरी किस मिलता है पोको M2 प्रो में आपको ग्लास लुक दिया गया है गुरिला ग्लास की प्रोडेक्शन के साथ तो इसमें आपको डिजाइन की क्वालिटी बहुत अच्छी दी गई है स्क्रैचिस की प्रोब्लम आप आपको काफी बढ़िया मिल जाता है लेकिन क्वालिटी जाद अच्छी है पोको M2 प्रो की ही बात करें दोस्तों के बारे में तो पोको M2 प्रो में आपको पीछी की तरफ चार कैमरे दिये गया है जिसमें पहला है 48 मेगड़ पिक्सल का तीसरा 5 और 14 2 मेगड़ पिक्सल का इसका फ्रंट कैमरा है 16 मेगड़ पिक्सल का कैमरे की पर्फॉमेंस इसके अंदर आपको काफी अच्छे मिल जाती है वहीं दूसरी तरफ सैमसंग के M31S में आपको पीछी की तरफ चार कैमरे दिये गया है जिसमें पहला कैमरा 64 मेगड़ पिक्सल का है दूसरा 12 मेगड़ का और बाकी की दो कैमरे हैं 55 मेगड़ पिक्सल के इसका फ्रंट कैमरा है 32 मेगड़ पिक्सल का कैमरे की पर्फॉमेंस आपको सैमसंग के M31S में भी बहुत अच्छी दी गई है कैमरे के अंदर ये दोनों मोबैल्स काफी बढ़िया है लेकिन और जाद अच्छा आपको मिल अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा क्वैलिटी जाद अच्छी होने के वो जैसे मुझे डिजाइन में पोको M2 प्रो जादा बेटर लगा बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो सैमसंग के अंदर आपको डिस्प्ले मिलती है 6.5 इंचिस के बारे में तो सैमसंग में तो यूज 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 को करेंगे आपको सारी अप्लिकेशन मिल जाती है और का*** firmly सब्रों नोंbal चलाने में पाफी अच्छ रगते हैं लेकिन जाधा बढ़िया लगता रही यूज एसका ज्यादा बैटर है दोनों मोबाइल की डिसप्लेंगे बिल्कूल ब्राइटनेस करके माँआपको करीब से दिखा देता हूं अब दोस्तों दोनों मॉबाइल के अंदर आपको पंच वॉल कैमरा दिए गया है डिसप्लें डिसप्लेंगे डिसप्लेंगे तो आपको और M2 Pro जाद अच्छा है लेकिन सबसे इंपोर्टेंट है डिस्प्ले की क्वालिटी और डिस्प्ले का डिजाइन जो आपको जाद अच्छा दिया गया है सैमसंग में तो डिस्प्ले को लेकर सैमसंग M31 जाद अच्छा है पोको M2 Pro से लेफ्ट साब देखेंगे दोनों में सिम के ट्रेड दी गई है अच्छी चीज़ यह है दोनों ही मोबैल्स के अंदर आप दो सिम काड़ एक मेमरी काड़ तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं यह दोनों में खुबी है साइड उस आपको बिल्ड क्वालिटी ज नहीं मिलता तो दोस्ती सीज़ में दोनों मोबैल्स एक जैसे हैं इसके लावा ऊपर की तरफ साब देखेंगे तो दोनों मोबैल्स में मिल जाता है नौइस के इंसलेशन माइक बाकी पोको M2 Pro में आपको IR ब्लस्टर भी दिया गया है लेफ्ट साइड पर तो इससे आपका का ही फर्क है जादा खास फर्क नहीं दोनों मोबैल्स में बाकी दोस्तों पोक M2 Pro इस चीज़ में जाद अच्छा है इसकी कीमत भी धाए हज़ार कम है और रेम और स्टोरेज भी आपको सैमसंग की तरह दी गई है इसके लाव दोस्तों दोनों ही मोबैल्स के अंदर आपक आपको बैटरी दी गई है 50000 मेंच की इसके अंदर आपको एक बैटरी बैक अराम से मिल जाता है वही दूसरी तरफ सैमसंग में आपको बैटरी दी गई है 6000 में बैटरी में यह दोनों ही मोबैल्स काफी जाद अच्छे हैं लेकिन और जाद अच्छा है सैमसंग का M31S बात आपको बहुत कम चाहिए तो Poco M2 Pro इन दोनों मुबाइल्स में जाद अच्छा है प्रोसेसर इसके अंदर आपको जादा बढ़िया दिया गया है तो दोस्तों ये सारी खुब्यकमिया आपको मिलती है इन दोनों मुबाइल्स में चली बात कर लेते हैं सबसे में चीज आपको पोगो पर जादा भरूसा है या फिर सैमसंग पर इसके बाद जो आपकी में ज़ूरत की चीज़ वो कि मुबाइल में जाद अच्छी हैं तो दिखिए अगर आपको अच्छा डिजाइन चाहिए तो डिजाइन में वैसे दोन अच्छा है लेकिन quality जाद अच्छी है POCO M2 Pro की तो आप POCO M2 Pro खरी दियेगा अच्छे design के लिए इसके लब दोस्तों अगर आपके लिए matter करती है mobile की battery जादा तो आप Samsung लीजिएगा ये mobile आपके लिए जाद अच्छा रहेगा लेकिन अगर आपको fast charger अच्छा चाहिए तो आपको कम कीमत में POCO M2 Pro के साथ ही जाद अच्छा मिल जाता है इसके लब दोस्तों अगर आपके लिए matter करता है mobile का camera तो camera भी आपको Samsung में जाद अच्छा दिया गया है आप यही mobile लीजिएगा और अगर आपके लिए matter करती है mobile की display तो भी आप Samsung खरी दियेगा इसके display की quality जाद अच्छी है और अगर आपके लिए matter करता है mobile का user interface तो वो भी आपको जाद अच्छा दिया गया है Samsung में ही लेकिन दोस्तों अगर आपके लिए matter करता है mobile का processor जादा तो मैं आपसे कहूँगा POCO M2 Pro लीजिएगा performance के अंदर आपको जाद अच्छी मिलेगी long term basis पे तो देखा जाए तो POCO M2 Pro में दो चीज़े बहुत अच्छी है एक तो अच्छा design दूसर अच्छा processor वही दूसरी तरफ Samsung में आपको चार चीज़े बहुत अच्छी मिल जाती है बाकी हर चीज़ के अंदर बाकी POCO M2 Pro ही अगर आपको पसंद आया तो मैं आपसे कहूँगा POCO M2 Pro आपको 14,000 में भी मिलता है यह 17,000 वाले variant है 14,000 वाले variant में आपको 4GB RAM, 64GB के internal storage मिलती है तो RAM और storage का फर्क है तो मैं आपसे कहूँगा अगर आपको बजट कम है तो POCO M2 Pro सही है लिकिन अगर आपको बजट 17,000 का है तो मैं आपसे कहूँगा थोड़ा बजट बढ़ा के M31S खरीदिएगा यह mobile आपके लिए ज़्याद अच्छा रहेगा अगर आपको बजट 17,000 के आसपास है मुझे भी दोस्तों इन दोनों mobile में Samsung ज़्यादा पसंद आया आप बताइएगे निचे comment करके आपको इन दोनों mobile में कौन से ज़्यादा अच्छा लगा यह चीज़ comment करके जरूर बताइएगा वीडियो आपको पसंद आये तो वीडियो को लाइक कर दीजिए वीडियो के निचे जो लाल कर अरका बटनों से दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल आकन भी दबा दीएगा ताकि नए वीडियो अब तक पहुचते रहें इसके लाब वीडियो गर आपको helpful लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा WhatsApp Facebook पे मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए Take care, Bye Bye